आइए हम लोग अब पढ़ते हैं Trigonometry अर्थात त्रिकोणमिति। अब तक हम लोगों ने पिछले वीडियो में 8.1, 8.2, 8.3 से रिलेटेड हम लोगों ने जो भी उसका INTRODUCTION था और उस, उस पर आधारित जितने भी क्वेश्चंस थे इनके विषय में हम लोगों ने <clears throat> हम लोगों ने जाना। अब आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो में त्रिकोणमिति जो है, त्रिकोणमिति की सर्वसमिकाएँ के विषय में जानेंगे, ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज के विषय में जानेंगे। ये ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज क्या है और ये जो 8.4 है या 8.4 इसी पर आधारित दिया, बन दिया गया है और इसी पर आधारित है। तो इस सबसे पहले इसका INTRODUCTION जानेंगे कि ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज जो है ये क्या है। तो अगर हम बात करें तो ये एक समकोण त्रिभुज दिया गया है, जैसे ये क्या है दिया है, समकोण त्रिभुज दिया गया है, यहाँ लिखा हुआ भी है। और समकोण त्रिभुज में क्या है कि यहाँ ए है, बी है, फिर क्या है, सी है। बी पर क्या है, समकोण है, बी पर राइट एंगल है और ये राइट एंगल ट्राइंगल है। अगर आप इसको देखें तो क्या है, राइट एंगल ट्राइंगल, हिंदी में इसको समकोण त्रिभुज कहते हैं। और जहाँ क्या है, बी पर राइट एंगल है, राइट एंगल का मतलब क्या होता है, 90 डिग्री का होना। तो राइट एंगल 90 डिग्री है। तो यह भी जानते हैं आप, पिछले वीडियो में मैंने काफ़ी तरह अच्छी तरह से बताया था कि इसके अपोजिट साइड जो होता है, ये जो ल-, बड़ी साइड होता है उसको क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं, यानी हाइपोटेनियस कहते हैं। और इनको क्या कहते हैं, इसको लंब कहते हैं। क्या कहते हैं, लंब कहते हैं। और इसको क्या कहते हैं, आधार कहते हैं। ये लंब और आधार का जो हम निर्णय लेते हैं किस आधार पर लेते हैं, अगर एंगल यहाँ रहता है, अगर एंगल क्या रहता है, एंगल यहाँ है तो इसका लंब क्या होगा, यह होगा, आधार क्या होगा, यह होगा। यानी इ-, इसका सी, अगर एंगल सी थीटा डिग्री हमारा कहाँ हो, एंगल सी पर हो, थीटा डिग्री हमारा कहाँ हो, एंगल सी पर हो, तो इसके अपोजिट साइड ए बी है तो ए बी हमारा लंब हो जाएगा। अगर थीटा डिग्री सी पर ना होकर ए पर हो तो ए का अपोजिट साइड क्या है, बी सी है, तो बी सी हमारा लंब हो जाएगा, यानी परपेंडिकुलर होगा। लंब को इंग्लिश में परपेंडिकुलर का होता है, इसलिए इसका सिंबल पी से डिनोट करते हैं इसको और पी लेते हैं। तो अगर यह हमारा बी सी पी हो गया तो फिर ए बी क्या होगा, बेस हो जाएगा, और ये तो ऑलरेडी हाइपोटेनियस होता है, ये चेंज नहीं होता। तो अब बात करते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। हम ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटी जो फाइंड करेंगे किसके आधार पर फाइंड करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय से। सबसे पहले इसको पाइथागोरस प्रमेय से चलने का, यहाँ जो लिखा हुआ क्या है, बाय पी टी, पी टी का मतलब पाइथागोरस थ्योरम। अब हम बात करते हैं पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार हम क्या जानते हैं, ये जो बड़ी साइड्स होता है इसका स्क्वायर ए सी स्क्वायर, मतलब बड़ी साइड का स्क्वायर मतलब ए सी स्क्वायर बराबर ये जो छोटी भुजाएँ हैं वो छोटी भुजाओं का स्क्वायर का सम होता है, यानी इसका दोनों का, इसका ए बी का स्क्वायर कर दीजिए और बी सी का स्क्वायर दोनों को जोड़ दीजिए, किसके इक्वल हो जाएगा, ए सी के स्क्वायर का। यानी इसको हिंदी में अगर कहें दूसरे तरीके से कहें तो कर्ण का स्क्वायर बराबर, इसको लिख सकते हैं कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या लिख सकते हैं, लंब का स्क्वायर लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होगा, लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर भी कर सकते हैं। ए सी स्क्वायर बराबर A B square plus B C square, dividing each term by A C square. अगर हम ए सी स्क्वायर को, ये जो डिवाइडिंग करेंगे, किसको करेंगे, dividing each term, each term बोले तो ए बी स्क्वायर है, बी सी स्क्वायर है, ए सी स्क्वायर है। यहाँ भी देखिए ए सी स्क्वायर है, ए बी स्क्वायर है, बी सी स्क्वायर है। अगर सबको हम ए सी स्क्वायर से डिवाइड करते हैं, किससे डिवाइड करते हैं, ए सी स्क्वायर से, इसको भी ए सी स्क्वायर से डिवाइड करते हैं और इसको भी ए सी स्क्वायर से डिवाइड करते हैं। तीनों को अगर ए सी स्क्वायर से डिवाइड करते हैं तो हमारा रिजल्ट क्या आता है, इसलिए हमने लिखा है, क्या लिखा है, डिवाइडिंग ईच टर्म, मतलब प्रत्येक पद को किससे डिवाइड करेंगे, ए सी स्क्वायर से करेंगे। तो ए सी स्क्वायर को ए सी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो ए सी स्क्वायर बटा ए सी, यानी दोनों कैंसिल हो जाएगा। फिर A B A B square है, ए बी स्क्वायर को ए सी स्क्वायर से करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बी स्क्वायर बटा ए सी स्क्वायर हो जाएगा। बी सी स्क्वायर को फिर ए सी स्क्वायर से करेंगे तो क्या होगा, बी सी स्क्वायर बटा ए सी स्क्वायर होगा। यहाँ तक समझने में कोई डाउट नहीं होगा, आपको कोई दिक्कत नहीं हुआ। यानी ए बी स्क्वायर बटा A C square, B C square बटा A C square, A C square बटा सबके अपॉन में क्या दे दिया, आप सबके बटा में क्या दे दिया गया है, ए सी स्क्वायर दे दिया गया। तो जैसे ही हमने A C square A C square दिया तो ए सी ए सी कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि सेम है और सेम जैसे वन से वन में डिवाइड करेंगे तो वन ही होगा, फाइव से फाइव में डिवाइड करेंगे तो वन होगा, तो ए सी स्क्वायर से ए सी स्क्वायर में डिवाइड करेंगे तो वन हो जाएगा, इसलिए हमने यहाँ वन लिखा है, ठीक है। अब जब ए बी स्क्वायर बटा ए सी स्क्वायर की बात कर रहे हैं, ए बी स्क्वायर ये है ए बी और ये क्या है, ए सी है, तो ये मान लीजिए इस एंगल अगर थीटा डिग्री कहाँ हो, एंगल सी पर हो, तो ये क्या हो जाएगा, इसका परपेंडिकुलर ए बी क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा, ए सी क्या हो जाएगा आपका कर्ण हो जाएगा, तो ए बी बटा ए सी बराबर लंब बटा कर्ण, यानी पी बटा ये हो जाएगा पी, पी अपॉन एच हो जाएगा। पी अपॉन एच का मतलब क्या होता है, साइन थीटा, क्या होता है, साइन थीटा। तो यानी लंब बटा कर्ण को आ, क्या कहते हैं, लंब बटा कर्ण को ही दूसरे भाषा में पी अपॉन एच यानी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है, यानी साइन थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, पी अपॉन एच होता है। तो यहाँ हम क्या लिख सकते हैं इसके बदले, ए बी स्क्वायर बटा ए सी स्क्वायर बराबर हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा, यानी ए बी बटा ए सी बराबर होता है आपको साइन थीटा। अगर साइन थीटा होता है तो A B square A C square बराबर साइन स्क्वायर थीटा होगा, तो इसलिए हमने लिखा ए बी स्क्वायर बटा ए सी स्क्वायर बराबर साइन स्क्वायर थीटा लिखा। उसी तरह से बी सी स्क्वायर और बटा ए सी स्क्वायर बराबर क्या होगा, बी सी बटा ए सी बराबर होता है कॉस थीटा, तो बी सी स्क्वायर बटा ए सी स्क्वायर बराबर कॉस स्क्वायर थीटा। फिर दोनों को ऐड करने के बाद A B square plus A C square और B C square plus A C square बराबर क्या हुआ, यहाँ तो रिजल्ट एक आया था ना, तो ये इसको हम लिखते हैं साइन साइन स्क्वायर थीटा, इसको लिखिए कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या हुआ, एक हुआ। अब तक आप लोग क्या करते थे, sine square theta plus cos square theta बराबर डायरेक्ट कोई आपको या किताब में लिखा हुआ रहता या फिर कोई बताते थे आपको, क्या बताया जाता था, sine square plus cos square theta बराबर बच्चों एक होता है, लेकिन इस कैसे होता है ये आपको नहीं समझता। अब हम आपको कैसे होता है यह भी समझा दिए।
तो ये sine square plus cos square theta बराबर एक होता है, ये आप याद रख लेंगे, ठीक है। उनके बाद हम आगे बात करें, जब हम ए सी स्क्वायर से सब में डिवाइड किए तो sine square plus के कॉस स्क्वायर प्लस वन होता है, यानी पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार जो हमारा ये टर्म आया ए सी स्क्वायर बराबर A B square plus B C square, सब में अगर ए सी स्क्वायर से डिवाइड किए तो हमारा क्या आया, sine square plus sine square theta plus cos square theta बराबर वन आया। जबकि अगर हम बात करें सब में अगर ए सी स्क्वायर से डिवाइड ना करके इस बार क्या करते हैं, ए बी स्क्वायर से डिवाइड करते हैं सबको। तीन, तीन टर्म है इसमें, एक तो ए सी स्क्वायर है, दूसरा ए बी स्क्वायर होगा, फिर तीसरा, तीसरा टर्म्स में क्या करेंगे बी सी स्क्वायर से, यानी तीन टर्म्स होंगे, इन तीनों टर्म से हम डिवाइड करके देखेंगे सब में, ठीक है। तो इस समीकरण एक क्या था, तो ए बी इस बार क्या किससे डिवाइड करना है, ए बी स्क्वायर से डिवाइड करना है, किससे डिवाइड करना, ए बी स्क्वायर से, किसमें, तो इक्वेशन फर्स्ट है। इक्वेशन आपका फर्स्ट क्या था, इक्वेशन फर्स्ट है A C square plus A B square बराबर, sorry A C square equal to A B square plus B C square था। इसमें इस बार किससे डिवाइड करना है, ए बी स्क्वायर से डिवाइड करना। चलिए ए बी स्क्वायर में किससे डिवाइड करना है, ए बी स्क्वायर से तो कर दिए। बी सी स्क्वायर में किससे करना है, ए बी स्क्वायर से तो कर दिए। फिर ए सी स्क्वायर में किससे करना है, ए सी स्क्वायर में ए बी स्क्वायर से करना, सब में ए बी स्क्वायर से कर दिए कि नहीं, A B A B A B सब में ए बी स्क्वायर से कर दिए। चलिए जब हम ए बी स्क्वायर को ए बी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, एक हो जाएगा। बी सी स्क्वायर बटा A B square, B C square यहाँ देखिए बी सी क्या है, यहाँ बी सी स्क्वायर है, ये बी सी हो गया, ए बी ये हो गया, तो ये है आधार, क्या है ये आधार है, आधार बटा क्या हो जाएगा, ये लंब है, तो आधार बटा लंब बराबर क्या होता है, आधार बटा लंब बराबर फार्मूला होता है कॉट थीटा, क्या होता है कॉट थीटा। तो या इसको हम बी, इसको हम क्या कह सकते हैं, बी कह सकते हैं, ये बी है ये पी है, तो बी अपॉन पी बराबर क्या कह सकते हैं, कॉट थीटा होता है। तो कॉट थीटा यहाँ हम क्या लिख देंगे, बी सी स्क्वायर बटा ए बी स्क्वायर बराबर लिखेंगे कॉट स्क्वायर थीटा लिखेंगे, इसके बदले ये दोनों कट जाएगा तो एक हो गया। चलिए ए सी स्क्वायर बटा ए बी स्क्वायर है, तो ए सी स्क्वायर यहाँ देखिए तो क्या है, ए सी आपका है यहाँ ये ए सी कर्ण है और ए बी क्या है आपको लंब है, तो ए सी स्क्वायर बटा ए बी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, ए सी स्क्वायर बटा ए बी स्क्वायर बटा नहीं, कर्ण का स्क्वायर बटा क्या हो जाएगा, लंब का स्क्वायर। तो कर्ण के स्क्वायर बटा लंब का स्क्वायर यानी कर्ण का स्क्वायर बटा लंब का स्क्वायर बराबर होता कॉसेक स्क्वायर थीटा, क्या होगा कॉसेक, देखिए यहाँ कॉसेक है, कॉसेक स्क्वायर थीटा होगा, यहाँ कॉसेक स्क्वायर थीटा, इसके बदले में हमने क्या दिया कॉसेक स्क्वायर थीटा। अब चलिए one plus cot square theta बराबर क्या आया कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो अब हम क्या करेंगे, कॉट स्क्वायर थीटा को इस साइड अगर लेके चले जाते हैं तो प्लस वाला है, इस साइड जाएगा तो क्या होगा माइनस हो जाएगा, यानी कॉसेक स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस क्या हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा, कॉट स्क्वायर थीटा। चलिए इसी चीज को हमने यहाँ लिखा cosec square theta minus cot square theta बराबर क्या बच गया, एक बच गया इधर, इसको इधर ले आए तो एक बच गया इधर बराबर एक हो गया। तो अब ने आपने क्या देखा cosec square theta minus cot square theta बराबर भी एक होता था। इससे पहले अगर एसी से डिवाइड किए थे या जो इक्वेशन फर्स्ट था जो पाइथागोरस ने कहा था कि एसी स्क्वायर बराबर A B square plus B C square होता है, यानी बड़ी भुजा समकोण त्रिभुज में बड़ी भुजा का जो स्क्वायर होता है अन्य दो छोटी भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है, ये जो कहा था उसके आधार पर जब हम लेकर के चलना शुरू किए और ए सी स्क्वायर से फर्स्ट टाइम में डिवाइड किए तो हमको sine square plus cos square बराबर एक आया। और उसके बाद हमने जब ए बी स्क्वायर से डिवाइड करना शुरू किए, ए बी स्क्वायर से डिवाइड किए तो हमको क्या आया, कॉसेक स्क्वायर थीटा, क्या आया, cosec square theta minus cot square theta बराबर वन आया।
पुनः पाइथागोरस थ्योरम के इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन का क्या अर्थ है, तो A B square plus B C square बराबर A B square plus B C square बराबर ए सी स्क्वायर। जैसे यह राइट ट्रायंगल दिया हुआ है, यह राइट ट्रायंगल है, इस राइट ट्रायंगल में, इस राइट ट्रायंगल में क्या होगा, यह मान लीजिए ए है और यह क्या है, सी है, यह बी है। तो पहली बार में हमने क्या किया था, पहली बार में ए सी स्क्वायर से डिवाइड किया था पाइथागोरस थ्योरम के इस इक्वेशन, इस इक्वेशन में। उसके बाद दूसरे बार में हम क्या किए थे, तो दूसरे बार ए बी स्क्वायर से डिवाइड किए थे, और तीसरे बार इस बार क्या करेंगे, बी सी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। तो चलिए सब में बी सी स्क्वायर से जब डिवाइड करेंगे प्रत्येक टर्म में, चाहे ए बी स्क्वायर हो, ए बी स्क्वायर हो, चाहे बी सी स्क्वायर हो या ए सी स्क्वायर हो, तीनों टर्म में हम क्या करते हैं, ए बी सी स्क्वायर से इस बार डिवाइड करते हैं। बी सी स्क्वायर से डिवाइड किए, ए बी स्क्वायर में बी सी स्क्वायर से, बी सी स्क्वायर में फिर बी सी स्क्वायर से, ए सी स्क्वायर में फिर बी सी स्क्वायर से डिवाइड करते हैं। तो हम क्या पाते हैं कि ए बी स्क्वायर बट्टा B C square, A B square बट्टा बी सी स्क्वायर। तो यहाँ देखिए यह राइट ट्रायंगल है, राइट ट्रायंगल है, यह ए है और यह क्या है, सी है, यह बी है। तो ए बी स्क्वायर, ए क्या है, अगर थीटा एंगल यहाँ हो तो A B square, A B क्या हुआ, लंब हो जाएगा, बी सी क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा। तो लंब बटा आधार बराबर क्या हो जाएगा, tan theta, tan square theta, square square में तो टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। लेकिन बी सी स्क्वायर में बी सी स्क्वायर से डिवाइड किया जाए तो B C square B C square क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा कि नहीं, कैंसिल हो गया, और कैंसिल होगा तो एक हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, ए सी स्क्वायर, ये बच गया कौन सा, तो ए सी स्क्वायर बच गया, ए सी स्क्वायर ये राइट एंगल है, तो राइट एंगल में क्या बच जाएगा, ए सी स्क्वायर बच जा रहा है, तो ए है, ई सी है, यह है, ये बी है, तो क्या बच जाएगा, ए सी स्क्वायर में फिर किससे भागा देंगे, बी सी स्क्वायर से, तो ये कर्ण हो जाता है, ये क्या हो जाता है, तो ये हो जाता है आधार हो जाता है। तो कर्ण स्क्वायर बटा आधार स्क्वायर बराबर क्या होगा, सेक स्क्वायर थीटा होगा। इस प्रकार हम अगर देखते हैं तो हमारा क्या होता है, रिजल्ट क्या आ जाता है, तो इस प्रकार से हमारा रिजल्ट हो जाएगा, या टेन स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, इस साइड अगर चलाता है टेन स्क्वायर तो प्लस में इधर आ जाएगा तो क्या होगा, माइनस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, sec square theta minus tan square theta बराबर क्या बच जाएगा, वन बच जाएगा। तो इस प्रकार यह देख ली, इस तरह से देख रहे हैं आप कि सेक स्क्वायर थीटा और टेन स्क्वायर थीटा बराबर वन किस प्रकार से आप बना सकते हैं या खुद से कैसे निर्माण होता है, इसका भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग आगे चलते हैं।
अब क्या है, sec square sec square theta minus tan square theta बराबर वन हो गया, जैसा कि यहाँ देखिए लिखा हुआ है। अब हम लोग चलते हैं शुरू से फिर से एक बार, sine square theta plus cos square theta बराबर वन दिया गया है, तो sine square theta plus cos square theta बराबर अगर वन दिया है तो आप लिख सकते हैं ना साइन स्क्वायर थीटा बराबर कॉस स्क्वायर थीटा को इस साइड कर देंगे तो one minus cos square theta. तो पूछा जाएगा साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो सकता है, तो one minus cos square theta. फिर ई स्क्वायर को, यह जो स्क्वायर दिया गया स्क्वायर को इस साइड ले आएंगे तो क्या होगा, रूट हो जाएगा। तो रूट हो जाएगा तो साइन थीटा बराबर क्या होगा, one root under one minus cos square theta. यानी साइन स्क्वायर थीटा बराबर अगर one minus cos square theta होता है तो साइन थीटा बराबर क्या होगा, root under one minus cos square theta. इसी प्रकार से अगर हम क्या करें, कॉस स्क्वायर थीटा बराबर निकाले तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, तो cos one minus sine square theta हो जाएगा। साइन स्क्वायर इस बार इधर चला आएगा तो वन माइनस क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। उनके बाद अगर हम आपको कहें कि sine square cos square theta बराबर अगर one minus sine square theta होता है तो कॉस थीटा बराबर क्या होगा, तो root under one minus sine square, क्योंकि स्क्वायर जो है इस साइड आ जाएगा तो क्या होगा, रूट हो जाएगा। इसका निकल गया। इसी प्रकार से आपको क्या करना है, यहाँ देखिए इसको सिद्ध करना, अगर sine square plus cos square theta बराबर वन होता है, इसको कैसे सिद्ध करेंगे, सिद्ध करने की बात आती है तो ऐसे करेंगे, साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है, देखिए ये एल एच एस हो गया इस साइड, ये आर एच एस हो गया। एल एच एस में आप लिख लीजिए sine square plus cos square, sine square का मतलब क्या होता है, लंब बटा कर्ण होता है, और लंब बटा कर्ण का होल स्क्वायर कर दीजिए, कॉस स्क्वायर थीटा बना आधार बटा कर्ण, इसका होल स्क्वायर कर दीजिए। फिर क्या हो जाएगा, लंब स्क्वायर बटा कर्ण स्क्वायर जो आधार का स्क्वायर बटा कर्ण स्क्वायर कर देंगे। इस H square H square calcium लेंगे तो एच स्क्वायर हो जाएगा, और H square H square calcium लिए एच स्क्वायर हुआ तो एच स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो एक होगा, एक से पी स्क्वायर में गुना करेंगे तो पी स्क्वायर होगा, फिर एच स्क्वायर से इसमें डिवाइड करेंगे तो एक होगा, एक को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो बी स्क्वायर होगा। तो ऊपर में आपको क्या हो गया, P square plus B square हो गया। P square plus B square बराबर आपको पता है समकोण त्रिभुज में अगर यह पी है और यह बी है यह एच है तो पी स्क्वायर है जो बी स्क्वायर बराबर एच स्क्वायर होता है पाइथागोरस थ्योरम से। तो इसके बदले हम एच स्क्वायर लिख देंगे, एच स्क्वायर बटा एच स्क्वायर बराबर एक होगा। और आपको प्रूफ क्या करना था, sine square plus cos square theta बराबर एक होता है कि नहीं, तो इसलिए आर एच एस बराबर प्रूफ्ड होगा, प्रूव्ड हो गया, ठीक है। उसी इसी प्रकार से आपको क्या करना है, आपको बनाने के लिए कुछ दिया जा रहा है, इसको बना करके आप कमेंट बॉक्स में आप भेजने की कोशिश करेंगे। आ, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर या व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा दिया रहता है, वहां से आप क्या करेंगे, कॉन्टैक्ट नंबर और व्हाट्सएप नंबर दोनों दिया जाता है। तो व्हाट्सएप नंबर पर आप क्या करेंगे, भेजेंगे, क्या भेजेंगे, तो ये जो बनाने के लिए कुछ दिया जा रहा है आप इनको बना करके या हमारे व्हाट्सएप नंबर पर देंगे, ताकि हमको लगे कि नहीं आप पढ़ रहे हैं, इसका कुछ ना कुछ आपको बेनिफिट मिल रहा है। उसी प्रकार से आप क्या करेंगे, cosec square minus cot square theta बराबर अगर वन होता है तो इसको प्रूफ करना, सबसे पहले इसको प्रूफ करना, उसके बाद कॉसेक स्क्वायर थीटा का वैल्यू निकालना, फिर कॉसेक थीटा का निकालना, कॉट स्क्वायर थीटा का निकालना और कॉट थीटा का निकालना, निकाल लीजिएगा। एल एच एस बराबर cosec square theta minus cot square theta, देखिए उसे प्रूफ कर दिया गया एक नंबर।
और निकालने के लिए क्वेश्चन एक नंबर भी बना दिया गया और दूसरा कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर कॉसेक थीटा बराबर कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कॉट थीटा बराबर, उसी तरह से जैसे पहले निकाले थे निकाल दिया गया। तब फिर आपके लिए दिया जा रहा है कौन सा, टेस्ट के लिए दिया जा रहा है sec square theta minus tan square theta बराबर वन होता है, इसको प्रूफ करना है। सेक स्क्वायर थीटा बराबर आपको निकालना है, सेक थीटा बराबर निकालना है, टेन स्क्वायर थीटा बराबर और टेन थीटा बराबर निकाल करके आपको भेजना है। केवल एक दिया जा रहा है बनाने के लिए, दो हम बना दिए हैं। देखिए यहाँ बनाया हुआ है जैसे पहले बनाए थे। तो इस प्रकार से आप इतना बना करके क्या करेंगे, मुझे भेजने की कोशिश करेंगे ताकि मुझे लगे आप पढ़ रहे हैं। और अगला वीडियो जब आपका आ रहा है तो उस वीडियो में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, तो उस वीडियो में आठ पॉइंट चार का जो सवाल है इनको पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। तो आठ पॉइंट चार के सारे सवाल को हम लोग देखेंगे। इससे संबंधित कुछ और फार्मूले हैं, जैसे कि sine theta into cosec theta बराबर वन होता है। Sine theta into cosec theta बराबर वन कैसे होता है? साइन थीटा सबसे पहले जानिए, साइन थीटा का अपोजिट कॉसेक थीटा होता है। तो साइन थीटा का अपोजिट कॉसेक थीटा होता है, तो दोनों को इंटू में अगर कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो वन हो जाता है। कैसे हो जाता है? तो साइन थीटा का लंब बटा कर्ण, कॉसेक थीटा का कर्ण बटा लंब हो जाता है। दोनों को कैंसिल करिए, H H cancel, P P cancel, तो वन हो जाएगा। इसी तरह से हम कह सकते हैं कि अगर अपोजिट में वन होता है तो आप इसको हर एक का अपोजिट करिए, जैसे कॉसेक कॉस थीटा का अपोजिट सेक थीटा होता है, तो सेक कॉस थीटा और सेक थीटा को अगर क्या करें, जब हम इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। आप इसको बना करके इसको चेक करके इसको भी आपको बनाने के लिए दिया जाता है, कैसे वन होता है ये आप बना करके दिखाइएगा, जैसा कि हमने एक को बना करके दिखाया है। फिर टेन थीटा का भी अपोजिट कॉट थीटा होता है, तो tan theta into cot theta बराबर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसको भी बना करके आपको भेजना है। चौथे नंबर में क्या दिया है, टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटा कॉस थीटा, कॉट थीटा बराबर कॉस थीटा बटा साइन थीटा। तो टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटा कॉस थीटा हुआ, कॉट थीटा बराबर कॉस थीटा बटा साइन थीटा हो गया। तो ये फार्मूला भी आपको याद रखना है, ठीक है। टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटा कॉस थीटा। आगे चलते हैं हम लोग देखेंगे साइन थीटा का अपोजिट हमने क्या बताया था, कॉसेक थीटा होता है, तो इसको इस तरह से लिख सकते हैं, साइन थीटा और बराबर वन बटा कॉसेक थीटा, ठीक है। कॉसेक जब साइन थीटा का उल्टा वन बटा कॉसेक थीटा होता है तो कॉसेक थीटा बराबर भी तो वन बटा साइन थीटा होगा, इसलिए हमने क्या लिखा था यहाँ देखिए साइन थीटा और बराबर वन बटा कॉसेक थीटा है कि नहीं, कॉसेक थीटा है। तो अब हम इसके अपन में ये दीजिए, इसको इससे क्रॉस कर दीजिए, इसको इससे क्रॉस कर दीजिए, ठीक है। तो इस साइन थीटा और कॉसेक थीटा को मल्टीप्लाई कर देंगे तो sine theta into cosec theta हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक के को गुना करेंगे एक ही होगा, इसलिए हमने लिखा था sine theta into cosec theta बराबर वन लिखा था। अब यहाँ देखिए कॉस थीटा बराबर क्या होता है, वन बटा सेक थीटा होगा, तो सेक थीटा बराबर क्या होगा, वन बटा कॉस थीटा होगा। टेन थीटा बराबर वन बाय कॉट थीटा होता है तो कॉट थीटा बराबर क्या होगा, वन बाय टेन थीटा होगा। तो ये बात आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। चलिए आठ पॉइंट फोर जो है, आठ पॉइंट चार जो है हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। आ, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को। Thank you, thank you for watching this video.
Peace.